तो गाईस स्वागत है आपका लेट्सक्राइकर दुश्य गुपता की यूट्यूब चैनल पर और अब हम देखने जा रहे हैं UKPSC का जो FRO मेंस में जो इंग्लिश का फेपर हुआ है पांच एक्जाम होने जा रहे हैं इसमें GK का फेपर अल्रेडी डिसकस किया जा चुका है दिखाये जा चुका है कि हमारे कंटेंट से सीधे सीधे कितने सवाल आये हैं जितना current affair का portion था सारा कंटेंट से आया है बहुत important paper था general knowledge का अगर आपने उसको देखा है नहीं देखा है वीडियो को जुरूर से जुरूर देख लिजीगा इस वीडियो में हम English का फेपर डिसक किया जाएगा पहले English paper देख लेते हैं अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा और बैल आइकन पर दबा दिजेगा जिससे सारी वीडियो की notification आपके पास पहुसते रहे फ्री टेलिग्राम चैनल भी है जहां पर सब PDF शेयर की जारी है तो वहाँ पर आप उसको भी जॉइन कर सकते हैं उसका लिंक आपको वीडियो की description मिल जाएगा बाकी junior assistant के exam के लिए कनिस्ट साय के exam के लिए और आरो यारो सची वाले के लिए full preparation batch चलवा है तो आप उसको जॉइन कर सकते हैं उसको जॉइन करने के लिए 766 65804421 पर call a message कर सकते हैं चली बाकी paper देखते हैं तो guys यह है paper general English का paper हुआ है तीन घंटे के समय है 100 number का paper है सभी questions वगर आपको करने होते हैं सभी questions compulsory है तो देखते हैं इसमें English Hindi नहीं हो पायागा क्योंकि English का paper है तो पूरा का पूरा paper English में है कुछ भी चीज इसमें Hindi में नही लिखी हुई है तो पहले तो ऐसे आता है लिखने के लिए आपको 400 शब्दों में एक ऐसे लिखना है किसी भी एक topic पे devastating effects of nuclear war ये ऐसे इसलिए पूछा गया है क्योंकि अभी बहुत आशंकाई जदा जारी थी जो Ukraine Russia का contract चल रहा है उसमें nuclear war तो नहीं हो जाएगा Politics and Religion, Empowerment of Women और News Channels on Television एक Necessary Evil तो ये चार बहुत ही महत्पून topic पूरे current की topic चल रहे है चारो Currents अगर आप जुड़े विए हैं तो आप इस essay में बहुत ही अच्छा score कर सकते हैं क्योंकि जो essay है वो current आप कितना उसमें mention करके आते हैं उस चीज क्योंपरिवन करता है तो बहुत सारी students ने Empowerment of Women पर ऐसे लिखा है क्योंकि भारा सरकार की तरफ से कहीं सारी योजनाय चलाई जा रही हैं उजवला योजना चलाई गई नारी शक्ती campaign चलाया गया हर घर जल से या नल से जल scheme चलाई जा रही है बहुत सारी schemes ऐसी schemes चलाई जा रही है भारा सरकार दुआरा जो सीधे-सीदे महिलाओं से केंदिरेत हैं महिलाओं की Empowerment से केंदिरेत है तो बहुत सारी students ने Empowerment of Women लिखा है Politics and Religion भी बहुत Important topic है कि किस तरह से politics में हम religion के इस्तमाल करते हैं या religion और politics कैसे अलग होना चाहिए या वो दोनों कैसे एक साथ होके काम कर सकता है इन सब चीजों के उपर बहुत इच्छा है से लिखा सकते हैं nuclear war इसमें किस तरह से atomic जो atomic bombs होते हैं उनमें किस तरह से nuclear fusion reaction होती है थोड़ी से आप science का concept भी इसके अंदर आ सकते हैं समझा सकते हैं इससे के अंदर nuclear fusion और nuclear fusion को और उसके बाद क्या devastating effects हैं Hiroshima, Nagasaki का आप example दे सकते हैं इसमें और कई सारी चीज़े इसमें बता सकते हैं और news channels अगर हम देखते हैं आज के time पे जो news channels हैं उनकी बहुत बुरी इस्तिती है कि वो किस तरह से television पे आते हैं और जो आजकल anchors जो हैं वो किस तरह से बहुत ज़ादा भढ़काऊ भाशन टाइप का देते हैं यानि कि वो बहुत ज़ादा aggressive way में बात करते हैं जो एक generalist की जो एक logic हुआ करता था एक necessary evil है यानि कि ज़रूरत भी है और अपने आप में एक evil भी है तो उसके उपर भी ऐससे लिखा जा सकता था कई सारी students ने empowerment of women के उपर लिखा है आप लोगोंने किस topic के उपर ऐससे लिखा है comment section में comment करके ज़रूपताईएगा next आता है letter लिखने के लिखिए ये letter लिखना है एक तो landlord को लिखना है आपको कि अगर आपको flat में अपने कुछ repair करवानी है जिस flat में आप किराहे पे रह रहे हैं या एक letter लिखना है to the editor of the newspaper regarding frequent road accidents in your town due to reckless driving reckless driving के वज़े से जो accidents हो रहे हैं ये same question practice भी करवाया गया था FRO वाले students को FRO वाले students को same question दिया गया था और ये same question reckless driving के उपर यहाँ पर आ गया है फिर notice writing practice करवायी थी students को तो उसमें ये कहा गया था कि शाप 6 बजे poly इंडे पर आ जाना है एक तो ये question था जब फिर circular लिखना था teachers के लिए to strictly follow the corona guidelines on the opening of the college अब देखिए इसके बाद जो third question आता है वो आता है प्रैसी रैटिंग के लिए कि आपको एक प्रैसी लिखना है यानि कि ये जो आपको जितना भी sub content दिया है इसको आपको पढ़ना है और इसको पढ़ने के बाद इसकी one third writing में यानि कि one third length में आपको उसको प्रैसी कर देना है चोटा कर देना है और इसके लिए title भी देना है ये total 5 number का था काफी अच्छी practice करवाई गी थी सभी students को इसके लिए भी फिर इसके लिए भी प्रैसी लिखना है तो दो प्रैसी आए है ये थोड़ा बड़ा होगा ये दस नंबर का है एक चोटा प्रैसी था जो की 5 नंबर का था इसको इसकी जो PDF है वो जो free telegram channel है उसमें share कर दी गई है तो वहाँ से आप इसको देख सकते हैं next question पूछा गया है synonym लिखने के लिए यानि कि आपको प्राइब आची लिखने है अबहोर का लिखना है बिगाइल, crafty, elegant और psychophant तो इन 5 शब्दों के आपको synonym लिखने थे और अन्टनिम लिखना था आपको inhale, thriftly, innocent, optimist और visible के उसके बाद substitution of one word बहुत ही अच्छा questions आए है, one word substitution के a government by the people, of the people for the people, democracy कहते हैं at a person difficult to please one who knows everything, murder of a king a list of books तो बहुत ही अच्छा question थे फिर idioms of phrases का meaning पूछा गया था आपसे कि when you go to a hill station you will come across a number of animals, यानि कि आपको बहुत सरे जानवर देखने को मिलते हैं add fuel to fire, all of a sudden at home, और beating about the bush यानि कि सीधे सीधे बात ना करके घुमा फिरा कर बात करना फिर parts of speech की बात की जारी है ये question में practice कर वाया था बहुत अच्छे से parts of speech में या आता है कि कौन सा adverb है, कौन सा verb है, कौन सा adjective है noun है, pronoun है, क्या वो शब्द है वो आपको बताना होता है, तो honorable sympathize, courageously, grace, and जिसे end तो आर्टिकल हो गया and conjunction हो गया, हुरे एक exclamation word है, फिर very, never, upon, तो यसे करके दस शब्द थे, जिसको आपको लिखना था और कुछ sentences ऐसे आते हैं कि उनको आपको rewrite करके लिखना है कि क्या कहा गया, जैसे question है post the letter, इसको passive इसमें convert करना है, he is two weak to walk, इसमें साब को two हटाना है, two हटा के sentence को बनाना है, he is two weak to walk को आपको two हटा देना है इसमें से कालिदास is the greatest of Indian poets इसको comparative sentence बनाना है the night is very beautiful, इसको exclamatory sentence बनाना है, जैसे कि wow, the night is very beautiful, ऐसे गर क्या बना सकते हैं इसको, USA is the richest country in the world, positive sentence बनाना है, she is ill, she looks cheerful, इसको compound sentence बनाना है कि आप ऐसे बना सकते हैं कि although she is ill, though she looks cheerful, ऐसे कुछ भी करके आप sentence बना सकते हैं, इसका who does not love his country, तो आपको इस statement को change करना है, without meaning, without changing its meaning, कि इसका sentence का meaning बिना change हुए, आपको statement को change करना है फिर complex sentence में आपको convert करना है on entering his room, his voice अब देखें, यह जितरी भी चीज़ें हैं, complex sentence हुआ, यह वाला question हुआ, इससे बने compound sentence हुआ, सब चीज़ें करवाई गी थी active, passive voice, सब कुछ करवाई गया था पूरा-पूरा paper वैसी जाया है जैसे की जैसे की practice करवाई गी थी he is intelligent, he is diligent तो इसको congestion की use करके करना है he was awaiting his friend the platform, तो on the platform आ जाएगा, he was waiting his friend on the platform तो preposition इसमें लगाना था, तो on the platform आ जाएगा फिर punctuation mark इसमें यूज करने थे तो oh god give us our deliberate तो oh god के बाद आप exclamation mark लगा सकते हो deliberate के बाद full stop लगा सकते हो तो इस तरह से करके punctuation देना था alas said the prince life is full of sorrows milton the great english poet was blind in fact truth is beauty और egypt, Italy and Spain are foreign countries तो e बड़ा जाएगा इटली का I बड़ा, Spain का S बड़ा और egypt के बाद, Italy and Spain are foreign countries के बाद full stop ऐसे करके आपको इसको punctuation देना था बहुत ये अच्छा paper आया है same paper की तैयारी आपको घरवाई गई थी FRO mains जिन्होंने students ने join किया वा था FRO mains के students को जिन्होंने testary join की भी थी exactly same to same paper उनको provide किये गई थे ये सीजे, बहुत अच्छे से उनकी practice होई है और उनको वहाँ पर exam लिखने में बहुत असानी भी महसूस हुई होगी बाखी आप लोगों का paper कैसा हुआ है comment section में comment करके जुरू बताईएगा कोई भी आपका doubt आता है, कोई भी आपका feedback है session है तो जुरू बताईएगा इसके बाद जो हिंदी का paper होगा उस paper को भी यहाँ पर discuss किया जाएगा हिंदी के paper को भी यहाँ पर बताई जाएगा चलिए बाकी मिलते हैं next video में so thank you and bye bye